नमो नमः, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज मैं कक्षा पांचवी की पाठ्य पुस्तक सारांश का पाठ 20 का प्रश्न अभ्यास लेकर उपस्थित हुई हूँ। सबसे पहले इस पाठ का नाम जानिए, ये है के शंकर पिल्लई, जो कि है केशव शंकर पिल्लई। इसके मौखिक भाग को देखिए। पहला प्रश्न है, कार्टून क्या होता है? उत्तर, कार्टून किसी घटना या व्यक्ति पर सचित्र टिप्पणी होते हैं। प्रश्न दो, हेडमास्टर ने बच्चे को सजा क्यों नहीं दी? उत्तर, वह एक मेधावी छात्र था, अर्थात वो कोई शरारती बच्चा नहीं था, वो एक मेधावी छात्र था। शंकर पिल्लई का जन्म कब और कहाँ हुआ था? उत्तर, उनका जन्म 31 जुलाई 1902 को केरल के एक गाँव कायमकुलम में हुआ था। प्रश्न चार, शंकर पिल्लई का विवाह किसके साथ हुआ था? उत्तर, थंगम के साथ, अर्थात उनकी पत्नी का नाम था थंगम। शंकर पिल्लई की मृत्यु कितने वर्ष की आयु में हुई? उत्तर, सतासी वर्ष की आयु में। इसका लिखित भाग देखिए। प्रश्न एक, शंकर पिल्लई के बचपन के बारे में बताइए। उत्तर, उनका बचपन नाना नानी और मामा के पास गुजरा। बैलगाड़ी में घूमना तथा अच्छा भोजन करना उन्हें पसंद था। वे केरल की नौका दौड़ में उत्साहपूर्वक भाग लेते थे। प्रश्न दो, शंकर पिल्ले द्वारा बनाए कार्टून किस किस पत्रिका में छपते थे? उत्तर, द हिंदुस्तान टाइम्स और शंकर्स वीकली। प्रश्न तीन, शंकर पिल्ले द्वारा बनाए कार्टूनों का आनंद कौन उठाते थे? उत्तर, ब्रिटिश वायसराय पंडित जवाहरलाल नेहरू आदि। प्रश्न चार, शंकर पिल्ले विदेश क्यों गए थे? उत्तर, कार्टून कला की बारीकियाँ सीखने के लिए। शंकर्स वीकली की शुरुआत कैसे हुई? उत्तर, शंकर पिल्लई का द हिंदुस्तान टाइम्स के साथ मतभेद हो गया था, अतः उन्होंने 1948 में स्वयं का जर्नल शुरू किया। इसका नाम रखा शंकर्स वीकली। आपने पाठ में ध्यान दिया होगा कि सन 1946 में जो है उनका किसी मतभेद के कारण उन्होंने द हिंदुस्तान टाइम्स से इस्तीफा दे दिया था, इसलिए उसके बाद उन्होंने अपना ही शंकर्स वीकली नाम से एक जर्नल शुरू किया। प्रश्न छह, शंकर पिल्ले अपने काम में किस प्रकार आनंद लेते थे? उत्तर, वे अंदर से कार्टूनिस्ट ही थे, वे अपने काम में आनंद का अनुभव करते थे। प्रश्न सात, शंकर पिल्ले को कौन कौन से पुरस्कार प्राप्त हुए? उत्तर, 1956 में पद्मश्री, 1966 में पद्म भूषण और 1976 में पद्म विभूषण।
इसके बाद है, गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखो। शंकर वीकली ने लोगों को आनंदित करने के साथ साथ सोचने पर भी मजबूत कर दिया। कार्टून के आसपास व्यंग्य लेख भी होते थे, जो हल्का हास्य भी उत्पन्न करते थे। शीघ्र ही शंकर वीकली भारत के कार्टूनिस्टों की प्रशिक्षण स्थली बन गया। प्रश्न एक, शंकर्स वीकली क्या था? तो शंकर्स वीकली जो है, एक पत्रिका का नाम था। यहाँ पर आप लिखोगे एक जर्नल। इसमें क्या छपता था? उत्तर, इसमें कार्टून तथा व्यंग्य लेख छपते थे। व्यंग्य लेख क्या करते थे? उत्तर, हल्का हास्य उत्पन्न करते थे। शंकर्स वीकली क्या बन गया? उत्तर, कार्टूनिस्टों की प्रशिक्षण स्थली। अगला प्रश्न देखिए, सही उत्तर पर ठीक का चिन्ह लगाओ। पहला प्रश्न है, बालक को किसका कार्टून बनाते हुए पकड़ा गया था? उत्तर होगा गणित अध्यापक का। प्रश्न दो, शंकर पिल्ले का थंगम से विवाह कहाँ हुआ था? उत्तर होगा त्रिवेंद्रम में। प्रश्न तीन, शंकर पिल्ले ने बच्चों की पुस्तकों के लिए किस संस्था की स्थापना की? उत्तर होगा चिल्ड्रंस बुक ट्रस्ट। चार, डॉल म्यूजियम में कितनी गुड़ियां हैं? छह हजार पांच सौ। उसके बाद है भाषा की बात, संज्ञा भेद बताओ। शंकर पिल्लै यह है व्यक्तिवाचक संज्ञा, कार्टून जातिवाचक संज्ञा, थंगम व्यक्तिवाचक संज्ञा, लेख जातिवाचक संज्ञा, नेता जातिवाचक संज्ञा, कृतज्ञता भाववाचक संज्ञा। एक वचन रूप लिखो। गुड़िया, गुड़िया यहाँ पर बहुवचन रूप दिया गया है, इसका एक वचन रूप होगा गुड़िया। बच्चों, बच्चा, पुस्तकों, पुस्तक, पुरस्कारों, पुरस्कार। प्रश्न तीन, वाक्य बनाओ। क, कलाकार, वह एक अच्छा कलाकार है। ख, सौभाग्य, सौभाग्य से मेरी लॉटरी लग गई। ग, प्रशंसक, मैं अब्दुल कलाम जी की बड़ी प्रशंसक हूँ। घ, अवकाश, आजकल स्कूल में शीतकालीन अवकाश है। इसके साथ ही इसका प्रश्न अभ्यास समाप्त होता है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।